Hello friends, आज हम बनाएंगे बिल्कुल रबड़ी जैसा खीर घर पर। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी malaidar kheer हम बनाएंगे आज घर पे। तो फ्रेंड्स, video को एंड तक देखिए, बहुत ही सिंपल रेसिपी है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ channel को subscribe और video को लाइक कीजिएगा। तो चलिए, तो फ्रेंड्स, मैंने ले लिया है यहाँ पर दूध। मैंने एक लीटर दूध लिया है यहाँ पर और इसमें हम अच्छे से उबाल लगाएंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए, उबाल आने लगा है दूध में, बहुत ही अच्छे तरीके से उबाल आ चुका है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ चावल। मैंने बहुत ही थोड़ा सा चावल लिया है, करीब मैंने पाँच चम्मच मैंने चावल लिया है। बासमती का टुकड़ा है वो मैं ऐड कर रही हूँ एक लीटर दूध में। मैंने चावल को अच्छे से इसमें डाल लिया है और इसको हम धीमी आंच पे अच्छे से पकाएंगे फ्रेंड्स। तो चलिए हम स्लो फ्लेम पे ही चावल को बहुत ही अच्छे तरीके से पका लेंगे। चलिए ढक के मैं अच्छे से पका लेती हूँ। तो ये देखिए, चावल भी काफ़ी अच्छे तरीके से पक रहे हैं और दूध भी हमारा गाढ़ा होने लगा है। तो ये देखिए, चावल अच्छे से पक चुके हैं और दूध हमारा गाढ़ा होने लगा है फ्रेंड्स। तो अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसी स्टेज पे हम, हम डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैं बादाम डाल रही हूँ, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकती हैं, काजू, बादाम, किशमिश, जो भी आपको पसंद हो आप खीर में ऐड कर सकती हैं फ्रेंड्स। तो देखिए, अब इसी स्टेज पे अब हम डाल देना है इलायची का पाउडर। तो चलिए अब इसमें हम इलायची का पाउडर डालेंगे। फ्लेवर के लिए बहुत ही बढ़िया टेस्ट और खुशबू आएगी हमारी खीर में। अच्छे से चला लेंगे। अब इसको हम थोड़ा और गाढ़ा होने तक अच्छे से हम पकाएंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये देखिए, काफ़ी ठीक होने लगा है। दूध को एकदम हमें गाढ़ा कर लेना है फ्रेंड्स। अभी भी दूध हमारा थोड़ा पतला है, थोड़ा सा और हम इसे पकाएंगे अच्छे तरीके से। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इसी स्टेज पर हम डाल देना है चीनी। चीनी हमें लास्ट में ही ऐड करना होता है खीर में। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ चीनी डाल दिया है, सौ ग्राम करीब मैंने चीनी डाला है। आपको जितना मीठा रखना हो, आपको जितना मीठा पसंद हो आप उस हिसाब से चीनी डालिएगा। हमें ज़रा कम मीठा पसंद है तो हमने इतना शक्कर डाला है इसमें। तो ये देखिए, खीर भी काफ़ी बढ़िया से हमारी पक चुकी है, काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है खीर। तो चलिए इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए, हमारा बहुत ही बढ़िया गर्मा गर्म खीर तैयार है, आप देख सकते हैं। ऊपर से मैंने बादाम रख दिया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को एक लाइक और channel को subscribe ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी आने वाली सारी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही बढ़िया एकदम रबड़ी जैसा खीर हमारा बिल्कुल तैयार है। ये आप देख सकते हैं कितना बढ़िया रबड़ी जैसा ये खीर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स video देखने के लिए आप सबका बहुत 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 thank you friends.